नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel all about life में। इस वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं दो पॉपुलर पेन रिलीफ स्प्रे का। पहला है moov spray, दूसरा है omnigel spray. ये दोनों स्प्रे दावा करते हैं कि ये हमें दर्द से राहत देंगे। सबसे पहले हम इनके कंपोजिशन को कंपेयर कर लेते हैं। omnigel में है virgin linseed oil, diclofenac diethyl amine, methyl salicylate, menthol topical spray. Moov 100% Ayurvedic है। इसमें है ऑयल ऑफ विंटर ग्रीन, नीलगिरी तेल, टारपीन का तेल, सिनेमन ऑयल, पुदीने का फूल। इन दोनों का सेल्फ लाइफ है दो साल। अब हम इनके प्राइस एंड साइज को कंपेयर कर लेते हैं। omnigel का प्राइस है one twenty four rupees thirty five gram के लिए। moov का प्राइस है one forty rupees thirty five gram के लिए। इन दोनों में आपको डिफरेंट साइजेस मिल जाएगा और ट्रायल पैक भी मिल जाएगा। omnigel moov से सस्ता है। आप इन दोनों स्प्रे का इस्तेमाल जोड़ों के दर्द के लिए, कमर दर्द में, मांसपेशियों में दर्द है तब कर सकते हैं, मोच आ गया है तब आप इन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं। इन्हें इस्तेमाल करने से पहले इनके बॉटल को आप अच्छे से सेक कर लें। बच्चों से इन्हें आप दूर रखें। इनको आप अपने स्किन से फाइव सेंटीमीटर दूर से स्प्रे करें। किसी भी खुले हुए घाव पर इन्हें ना लगाएं। आप इन्हें एक दिन में तीन से चार बार इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बारी आती है कंक्लूज़न की। ये दोनों स्प्रे बहुत इफ़ेक्टिव हैं। moov 16 साल से कम उम्र के लिए नहीं है। दोनों ही दर्द एंड इन्फ्लामेशन को घटाने में मदद करते हैं। Last three month of pregnancy में ये दोनों ही स्प्रे मना किए जाते हैं इस्तेमाल करने के लिए। जिसको ज़्यादा अफोर्डेबल स्प्रे चाहिए वो omnigel spray ले। जिसको आयुर्वेदिक प्रोडक्ट ज़्यादा अच्छे लगते हैं वो लोग moov spray ले सकते हैं। मैं भी आयुर्वेदिक चीज़ें इस्तेमाल करना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ, तो मुझे moov ज़्यादा पसंद है। पेन रिलीफ में भी मुझे ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव लगा। ये दोनों ही स्किन पर कूल सा इफ़ेक्ट देते हैं। इन दोनों का Purchase Link आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इन दोनों में से आपको कौन सा ज़्यादा पसंद है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ऐसे और भी वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, इस वीडियो को लाइक करें। Take care, bye bye.